व्यक्ति का अगर गलत स्टेप शुरू में हो जाता है, इसलिए कि उनको जानकारी नहीं है, बहुत लोग समझ नहीं पाते हैं, जाते हैं डायरेक्ट CO के पास आवेदन करते हैं, उनको लगता है कि कोई सुन ही नहीं रहा है। लेकिन आपको सबसे पहले ये समझना होगा कि इनको क्या पावर मिला हुआ है, ये क्या कर सकते हैं। आप ठीक है दे रहे हैं, वो आपको कुछ नहीं बोल रहे हैं, ना उस पर कोई एक्शन ले रहे हैं। तो CO जो है, तो CO का एक अपना पावर है, क्या काम होता है। अगर आप ये भी नहीं जानते हैं कौन होते हैं CO, तो वो भी हम आपको बता देते हैं। लेकिन अब ये अगर CO की पावर की बात करें ना, तो ये जो CO हैं, इनके बहुत सारे पावर हैं, अलग-अलग विभाग में अलग-अलग काम है जिनको जो है इनको देखना पड़ता है। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि अब अगर आपका जमीन विवाद है या आपका जमीन सुधार से संबंधित विवाद है या समस्या है, तो उस केस में आपको क्या करना चाहिए। तो CO का जितना भी पावर है उसमें हम अलग स्पेशल आपके लिए लाएंगे, ताकि स्पेशल वीडियो लाएंगे जिसमें बताने का प्रयास करेंगे कि जो है CO को किस विभाग में क्या-क्या पावर है। लेकिन अभी सिर्फ हम बात कर रहे हैं जमीन से संबंधित। अगर आपके पास जानकारी नहीं है, आप जाके आवेदन कर देते हैं और आवेदन पे कोई भी एक्शन नहीं लिया जाता है, तो आप आवेदन आपका व्यर्थ चला गया। तो आपका वो आवेदन व्यर्थ नहीं जाए, उसके लिए क्या करना है वो समझने का प्रयास करेंगे। देखिए, दो सवाल बहुत ही महत्वपूर्ण है कि जमीन विवाद और जमीन सुधार में CO का क्या पावर होता है और जमीन संबंधित मामले में CO के पास कब जाएं कब नहीं जाएं। अब देखें हम आ, मेरा जो यहाँ पे है, एक है यहाँ पे विवाद और दूसरा है सुधार, दोनों दो चीज है। हो गया किसी से या अगर सुधार की समस्या है तो दोनों अलग बातें हैं, तो दोनों के बारे में बात करेंगे। अगर आपका किसी से विवाद है, जमीन संबंधित विवाद है, तो विवाद है तो किस तरीके का विवाद हो सकता है आपका। ये भी विवाद हो सकता है कि कोई आपके जमीन को कब्जा करना चाह रहा है या कब्जा करने का प्रयास कर रहा है, ठीक है, कब्जा। और ऐसा भी हो सकता है कि आपके जमीन को सही तरीके से निकाल कर नहीं दिया, मतलब आपका जो जमीन है आपने उस व्यक्ति से आपने जमीन खरीदा है, ठीक है, तो वो प्रॉपर्टी आपको सही तरीके से नहीं मिला, तो एक ये भी विवाद होता है। तो ये जो CO है इनका अपना एक क्षेत्र है। आप देखें कि हिंदी में इनको जो है anchal adhikari बोलते हैं, तो अंचल के अधिकारी हैं ये। और एक अंचल कितना क्षेत्र होता है, उसमें कितने पंचायत होते हैं वो आप जानते ही होते ही होंगे।
तो वो सभी पंचायत का एक अधिकारी बना दिया गया और उस पंचायत में जो भी समस्या है, अब हर समस्या का अलग अलग जो है आ, समाधान है, लेकिन जमीन संबंधित जो भी समस्या है उसके उसका जो भी समस्या है, सभी समस्या को CO देखने का काम करते हैं। लेकिन पावर जो है वो लिमिट में है, उसका भी लिमिट है, ऐसा नहीं कि सारा काम कर सकते हैं वो। आपको क्या करना है कि अगर किसी भी प्रकार का विवाद होता है तो आपको एक बार जो है CO साहब के पास आवेदन कर देना है। अगर आप उसको रोकना चाहते हैं, जैसे कहने का मतलब क्या हुआ कि अगर आपकी जमीन को कोई बेच लिया, अब बेच लिया तो अब वो क्या कराएगा, दाखिल खारिज कराएगा, बिल्कुल कराएगा। किसके पास कराएगा? CO के पास कराएगा। तो आपको क्या करना, आवेदन दे देना है CO के पास। आवेदन पे ठीक है, आवेदन का आवेदन का आपको रिसीविंग ले लेना है। ये बात बिल्कुल याद रखिए कि जब भी आप आवेदन दीजिए, हो सकता है कि अगर आपको जानकारी नहीं है तो आपको रिसीविंग नहीं दिया जाएगा। अगर रिसीविंग नहीं दिया गया तब फिर आप समझ सकते हैं कि ये CO को पावर है कि अगर आपको रिसीविंग नहीं दिया तो फिर अब वो कचरा में चला गया। ये भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो आप जब भी आपको आवेदन करना है, नहीं अगर आप चाह रहे हैं कि आ, अलग तरीके से करना तो आप स्पीड पोस्ट कर दें, ये भी कर दें, आप आवेदन को स्पीड पोस्ट कर दें। आपको अगर स्पीड पोस्ट करेंगे तो स्पीड पोस्ट के माध्यम से उनको रिसीविंग भेजना पड़ेगा, नहीं तो आगे कानून है, सबको दिक्कत हो सकता है। ये बात समझिए, जो नियम प्रक्रिया है वो एक अधिकारी को भी फॉलो करते हैं, ऐसा नहीं कि नहीं करते। तो यहाँ पे सबसे पहले अगर आपका कोई भी ऑब्जेक्शन है तो आप आवेदन करेंगे, आवेदन का रिसीविंग जरूर लेंगे। अगर आपको रिसीविंग नहीं दिया जा रहा है, मान लेते नहीं दिया जा रहा है, आप कहेंगे कि हम गए रिसीविंग मांगे, बोले नहीं ये सब नहीं होता, ये सब नियम नहीं है, कोई बड़ी बात नहीं है। हो सकता है कि उनके जो स्टाफ है वही आपको बोल देंगे नहीं ऐसा नहीं होता, आवेदन कर दीजिए जाइए। तब क्या कीजिए, आवेदन को स्पीड पोस्ट कर करके देखिए, आपको पता चल जाएगा, है ना। तो रिसीविंग देना होता है, आप डायरेक्ट जाके अधिकारी से बात करें और बोलें सर हमको रिसीविंग भी चाहिए, आप देखें उस आवेदन पे जरूर एक्शन लिया जाएगा। तो एक ये बात हो गया। अब दूसरा, बहुत लोगों का सुधार संबंधित जो भी समस्या है, अब सुधार किस टाइप का है वो देखना पड़ता है कि अगर छोटा सुधार है, छोटा सुधार कहने का मतलब किसी का नाम में गलती हो गया जबकि वो सारा डाटा सही है, वहां पे रजिस्टर में जमाबंदी के नाम में दिक्कत है या रसीद पे नाम में दिक्कत है, हाँ खतियान में दिक्कत है तो फिर उसका सुधार नहीं होगा, उसके लिए बताएंगे क्या प्रक्रिया है। लेकिन यहाँ पे अगर किसी का नाम में दिक्कत हो गया, किसी का मान लेते हैं कि पिता के नाम में दिक्कत हो गया, या किसी का मान लेते बेसिक वो दिक्कत है जो कि वहां पे आपका, आपके जो रसीद आपको जो मिला, रजिस्टर से आपको जो मिला, मतलब रसीद जो मिला, ठीक है, ये जमाबंदी जो आपका हुआ, उसमें अगर दिक्कत है तो उसका सुधार आप अंचल के अधिकारी के पास से करवा सकते हैं। अगर छोटा मोटा विवाद है उसके लिए बिल्कुल जरूरी है आवेदन। आज आपका कोई भी विवाद होता है, आप पंचायत के पास जाते हैं, क्यों जाते हैं? इसलिए कि पंचायत का भी अपना एक लेवल है, अपना एक मान्यता है, अपना एक पावर है। उसी तरीके से ये उस विभाग के अधिकारी हैं, आपको सबसे पहले जाना चाहिए, आप आवेदन का रिसीविंग लेना चाहिए। कल मान लेते हैं मामला बढ़ता है, आप न्यायालय में जाएंगे तो आपके पास ये प्रूफ रहेगा कि आपने आवेदन किया, आपने रिसीविंग लिया, सब कुछ आपके पास प्रूफ है। आप ऐसे आपको रिसीविंग नहीं मिल, मिलता है तो आप स्पीड पोस्ट कर दें। तो अगर जमीन संबंधित आपका कोई भी मामला है तो ये बात आप माइंड में सेट कर लें कि आपको एक बार सबसे पहले अधिकारी के पास जाना चाहिए। हाँ, अब वो डिपेंड करता है ना, हम आपको क्या बताएं कि खतियान के सुधार के लिए आप जाएंगे, आपका कोई जमीन कब्जा कर लिया है तो फिर भी एक बार जाना चाहिए, आवेदन करना चाहिए, ठीक है। हाँ, अब यह है कि कब्जा करके कोई कागज भी तैयार कर लिया तो कागज कहां से तैयार किया होगा? अधिकारी के पास से ही। फिर भी आपको एक बार आवेदन कर देना चाहिए, कंप्लेन कर देना चाहिए। लेकिन हो सकता है कि यहां से आपका सारा मसला का हल नहीं हो, आपको वहां उच्च अधिकारी के पास जाना पड़े, लेकिन फिर भी आपको आवेदन करना चाहिए। कब्जा संबंधी जब भी विवाद हो तो आप जो है यानी anchal adhikari के साथ साथ आप थाना प्रभारी को भी आवेदन करें। तो इसलिए कि दोनों जो है यहाँ पे मामले को हल करने के लिए लगभग राज्य में जो है मामले को जो anchal adhikari हैं और थाना प्रभारी मिलके जो भी संपत्ति का विवाद, बहुत जगह बहुत राज्य में तो जनता दरबार लगाने तक का प्रावधान है कि वहां पे एक दिन ऐसा होता है कि उस संबंधित विवाद को ही सुना जाता है और उस क्षेत्र के जो लोग भी होते हैं वो आते हैं और जनता दरबार में अपनी शिकायत करते हैं और अधिकारी वहां बैठते हैं जनता दरबार में। बस ये आप सोच लेंगे कि हाँ, दूसरी चीज है कि माइंड में अगर आपको ऐसा लगता है कि हाँ कोई कुछ नहीं करेगा तो ये चीज है, लेकिन फिर भी आप अपना प्रोसेस आपको करना है। सबके ऊपर न्यायालय है और सबके लिए कानून बराबर है। और आप ये बात जो है समझ लीजिए अच्छे से, आप, आप और ये अगर आपके माइंड में मान लेते हैं, आप थोड़ा देर के लिए सोचते हैं कि कुछ नहीं होगा, जाएंगे तो सिर्फ भ्रष्टाचार है, बहुत लोग ऐसा comment भी करते हैं, बोलते भी हैं। तो एक बात आप सोचिए, क्या आपको वो स्टेप लेना चाहिए? आप ये देखिए कि कोई, कोई ऐसा बड़ा आदमी जो कि सांसद रहा हो देश का, क्या हो सकता है कोई बड़ा ऑफिसर रहा हो, क्या वो सस्पेंड नहीं हुआ? क्या वो कोई अगर एक तरह से गलत किया तो उसमें उसको जेल नहीं हुआ? क्या कोई पैसे वाले को ऐसा नहीं है कि जेल नहीं हुआ? आप देखिए कि आपके क्षेत्र के कोई ऐसे मंत्री पद के हों, क्या उनको जेल नहीं हुआ? बिल्कुल हुआ है। तो हमारा जो कानून है एक तरह से सबों के लिए बराबर है, सबके ऊपर न्यायालय है।
और अगर ऐसा सब जगह सिस्टम लूज हो जाएगा तब तो फिर आप समझ सकते हैं कि लोगों का जीना मुश्किल हो जाएगा। तो इसलिए अधिकारी अच्छे भी हैं और आपको जो अपना प्रोसेस है, हाँ डिपेंड करता है कि आप हर मामले में चले जाएंगे। कुछ ऐसे मामले हैं जिनमें उनका पावर नहीं है, आपका कब्जा करके कोई घर बना लिया, ठीक है, तो उस केस में वो नहीं हटा पाएंगे, उनके पास नहीं है ये पावर के अगर कोई पक्का मकान बना लिया तो उस पक्के मकान को आकर निजी संपत्ति है तो उसको वो तुड़वा देंगे। हाँ, अगर उनके पास ऐसा पावर है कि अगर आप सरकारी जमीन पे घर बनाए हुए हैं तो कभी भी वो अतिक्रमण को एक तरह से करके और आदेश एक तरह से दे सकते हैं। आप देखते होंगे कि अपने क्षेत्र के जो भी मार्केट होते हैं उसमें कभी-कभी रोड पे अगर कोई अतिक्रमण करता है तो एक बार सब पर जो है बुलडोजर चल जाता है। तो यहाँ पे लेकिन सरकारी जमीन पे पावर है, निजी जमीन पे नहीं है। तो निजी जमीन पे फिर, फिर जो है हम बता चुके हैं सारे प्रोसेस को कैसे करना होता है। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चैनल को पहली बार देख रहे हैं सब्सक्राइब करके जो बेल आइकन है उसको जरूर दबा लें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।